Gautam online study YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ सेकंड पार्ट फिफ्टी महत्वपूर्ण CRENT AFFAIRS का, ठीक है। इसके पहले फर्स्ट पार्ट भी आप ज़रूर देखें। ये सेकंड पार्ट है जिसमें फिफ्टी महत्वपूर्ण CRENT AFFAIRS आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। तो आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इसके पहले के फर्स्ट पार्ट में है, ठीक है। सेकंड पार्ट है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा विकसित अग्नि फाइव मिसाइल की मारक क्षमता कितनी है? एट थाउजेंड किलोमीटर है अग्नि फाइव मिसाइल की मारक क्षमता, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कि वह राजस्थानी जिला जहां भारतीय रेलवे द्वारा हमसफर नामक एक्सप्रेस ट्रेन सेवा का शुभारंभ किया गया है, कौन सा है? जोधपुर। जोधपुर में शुरू किया गया है हमसफर नामक एक्सप्रेस ट्रेन सेवा का, ठीक है। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने ग्रीन महानदी मिशन की शुरुआत की है? तो किसने की है? उड़ीसा सरकार। उड़ीसा सरकार ने ग्रीन महानदी मिशन की शुरुआत की है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है सभी जो जो मैं बताऊंगा, तो आप अच्छे से लास्ट तक देखें, ठीक है। आप बल्कि दो बार रिपीट कर लें, सॉरी, ठीक है, दो बार रिपीट करके देख लें तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगे सभी। नेक्स्ट है, भारत और किस देश के बीच व्यापार असमानता को खत्म करने पर सहमति हुई है? तो युगांडा। भारत और युगांडा के बीच, देश के बीच व्यापार असमानता को खत्म करने पर सहमति हुई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंसेक्स ने पहली बार कितने हजार के आंकड़े को पार करके इतिहास रचा है? तो थर्टी सेवन थाउजेंड, ठीक है, सैंतीस हजार के आंकड़े को पार करके इतिहास रचा है सेंसेक्स ने पहली बार, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन क्या है, कौन से देश की वायुसेना पहली बार पिच ब्लैक युद्धाभ्यास में भाग लेंगी? तो भारत। भारत देश की वायुसेना पहली बार पिच ब्लैक युद्धाभ्यास में भाग लेगी, ठीक है। नेक्स्ट है, अमेरिका अब किस देश के विरुद्ध C A A T S A प्रतिबंध, प्रतिबंध नहीं लगाएगा? तो किसके बीच? अमेरिका भारत। भारत अमेरिका भारत देश के विरुद्ध यह प्रतिबंध नहीं लगाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है 58, किसने आकांक्षी जिला कार्यक्रम के लिए ल्यूपिन फाउंडेशन के साथ समझौता किया है? तो नीति आयोग। नीति आयोग ने किया है आकांक्षी जिला कार्यक्रम के लिए ल्यूपिन फाउंडेशन के साथ समझौता। फिर नेक्स्ट है, कबीरा त्योहार 2018 के तीसरे संस्करण की मेजबानी कौन शहर करेगा? तो वाराणसी। वाराणसी करेगा कबीरा त्योहार 2018 के तीसरे संस्करण की मेजबानी। फिर देखें नेक्स्ट है 60 कि 2018 formula one German grand prix tournament किसने जीता है? तो लुइस हैमिल्टन। लुइस हैमिल्टन ने जीता है, ठीक है, formula one German grand prix tournament.
नेक्स्ट है, किस राज्य ने हाल ही में विकलांगता सूची में एसिड अटैक पीड़ितों को शामिल किया है? तो किसने किया है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य ने विकलांगता सूची में एसिड अटैक पीड़ितों को शामिल कर लिया है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने सिंगापुर ओपन 2018 में पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीता है? तो किसने जीता है? चो टियन चेन, ठीक है, चो टियन चेन ने जीता है पुरुष एकल वर्ग का खिताब। फिर नेक्स्ट है, पंद्रहवीं राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2018 कहाँ आयोजित की गई? तो वडोदरा गुजरात, वडोदरा गुजरात में आयोजित की गई राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2018, जो कि 15 नंबर की है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, फखर जमान। फखर जमान जो कि ओडीआई मैचों में सबसे तेज 1000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं, यह किस देश से संबंधित है? तो पाकिस्तान, पाकिस्तान से संबंधित है फखर जमान। फिर अगला है, भारत और युगांडा के बीच कितने समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो चार समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं भारत और युगांडा के बीच। फिर नेक्स्ट है, शाहबानो। शाहबानो केस किस निर्णय से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? पीड़ित तलाकशुदा मुस्लिम महिला के रखरखाव से संबंधित है, ठीक है। कौन सा? शाहबानो केस। फिर अगला है, भारत बांग्लादेश सीमा हाट। बांग्लादेश और भारत के बीच एक सीमा व्यापार बाजार है। किस मुद्रा में सीमावर्ती हाटों पर व्यापार करने की अनुमति है? तो किसमें है? टाका। टाका में अनुमति है, ठीक है, मुद्रा में सीमावर्ती हाटों पर व्यापार करने की। फिर अगला है, पुरुषों की श्रेणी में 2017 all India football federation AIFF player of the year के रूप में किसने किसने नामित किया है? तो सुनील छेत्री, सुनील छेत्री को नामित किया है, ठीक है। अगला है, भारत और किस देश के बीच आठ समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो भारत और रवांडा, भारत और रवांडा के बीच आठ समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं। फिर अगला है, ऑनलाइन डीजल अनुदान कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य में की गई? तो बिहार राज्य में की गई है ऑनलाइन डीजल अनुदान कार्यक्रम की शुरुआत। फिर नेक्स्ट है, सऊदी अरब को पीछे छोड़कर कौन सा देश भारत को तेल निर्यात करने वाला दूसरा देश बन गया है? तो ईरान, ईरान बन गया है दूसरा देश सऊदी अरब को पीछे छोड़कर भारत को तेल निर्यात करने वाला। फिर नेक्स्ट है, सोटे विले। सोटे विले एथलेटिक्स में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो नीरज चोपड़ा, नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक जीता है सोटे विले एथलेटिक्स में, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, किस देश ने कानून पारित किया है कि केवल यहूदियों को देश में आत्मनिर्भरता का अधिकार है? तो किसने किया है? इजराइल। इजराइल ने किया है कि यहूदियों को देश में आत्मनिर्भरता का अधिकार है, ठीक है। फिर अगला है कि एक्सरसाइज पिच ब्लैक किस देश में, किस देश की वायुसेना द्वारा आयोजित एक द्विवार्षिक युद्धाभ्यास है? तो ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के बीच आयोजित एक द्विवार्षिक युद्धाभ्यास है, ठीक है, एक्सरसाइज पिच ब्लैक। फिर देखिए नेक्स्ट है एशियाई जूनियर कुश्ती चैंपियनशिप 2018 कहाँ आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में आयोजित किया गया है एशियाई जूनियर कुश्ती चैंपियनशिप 2018, ठीक है। नेक्स्ट है आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी ने उत्तर प्रदेश के किस में नए मेडिकल कॉलेज की स्थापना के लिए प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो देवरिया, देवरिया में, उत्तर प्रदेश के देवरिया में नए मेडिकल कॉलेज की स्थापना के लिए प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। फिर अगला है यूरोपीय संघ ने किस कंपनी पर फाइव फाइव बिलियन डॉलर का जुर्माना लगाया है? तो वो लगाया है गूगल। गूगल पर लगाया है फाइव बिलियन डॉलर का जुर्माना यूरोपीय संघ ने। फिर अगला है कौन घरेलू सीजन में 2000 मैचों का आयोजन करेगा? तो बीसीसीआई। बीसीसीआई करने वाला है घरेलू सीजन में 2000 मैचों का आयोजन। फिर अगला है किस ऑटोमोटिव कंपनी ने अपनी पहली made in India bike launch की है? तो बीएमडब्ल्यू। बीएमडब्ल्यू ने लॉन्च की है अपनी पहली मेड इन इंडिया बाइक, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कौन सा education board entrance exam entrance exam नहीं सिर्फ दसवीं बारहवीं की परीक्षा करवाएगा? तो कौन सा? सीबीएसई। सीबीएसई जो है सिर्फ दसवीं बारहवीं की परीक्षा करवाएगा, एंट्रेंस एग्जाम नहीं करवाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है वह देश जिसने जहां दो साल बाद आपातकाल की स्थिति खत्म हुई है? तुर्की। तुर्की वह देश है जहां दो साल बाद आपातकाल की स्थिति खत्म हुई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर कि भारत की प्रमुख जिम्नास्ट दीपा कर्माकर ने तुर्की में मेर्सिन में F I G artistic gymnastic world challenge cup के किस इवेंट में स्वर्ण पदक जीता है? किसमें जीता है? वाल्ट। वाल्ट में स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है प्लास्टिक इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी का केंद्रीय संस्थान किस मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है? तो रसायन और उर्वरक मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है, ठीक है। फिर अगला है अमेरिकी दबाव के बाद कौन सा देश एशियाई देशों को ज़्यादा तेल की पेशकश कर रहा है? तो कौन सा देश है? सऊदी अरब। सऊदी अरब वह देश है जो अमेरिकी दबाव के बाद एशियाई देशों को ज़्यादा तेल की पेशकश कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्मार्ट सिटी मिशन भारत सरकार द्वारा एक शहरी नवीनीकरण और पुनर्वितरण कार्यक्रम है। इसमें इस मिशन के तहत कितने शहर विकसित किए जाएंगे? तो कितने? हंड्रेड। हंड्रेड सिटी को स्मार्ट सिटी मिशन के तहत किया गया था, किया जाएगा, विकसित किया जाएगा, सॉरी। लास्ट कौन सी है?
बताइए, आप कमेंट में ज़रूर इसका आंसर दीजिए कि लास्ट स्मार्ट सिटी कौन है, कौन सी है जिससे कि हंड्रेड चूज कर ली गई है। ठीक है, तो लास्ट कौन सी चूज की गई है, आप कमेंट में ज़रूर आंसर दें इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है 86, Bharat smart city internship internship, ठीक है, आईएससीआई कार्यक्रम और smart cities digital payments award 2018 AMRUT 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 योजना के तहत पायलट आधार पर कितने शहरों में लागू किया जाएगा? कितने में किया जाएगा? 25, ठीक है, 25 शहरों में लागू किया जाएगा अमृत योजना, ठीक है, A M R U T AMRUT. Next है, हाल ही में एशियाई विकास बैंक एडीबी ने भोजपुर क्षेत्र में किस नहर की स्तर परियोजना के लिए मंजूरी दे दी है? तो सोन नहर, सोन नहर की स्तर परियोजना के लिए मंजूरी दे दी है एशियाई विकास बैंक एडीबी, ठीक है, कहाँ? भोजपुर क्षेत्र में। नेक्स्ट है, भारतीय रेलवे ने पश्चिमी रेलवे का डिवीजन से पहली डबल स्टैक बौना कंटेनर सेवा पेश की है, जिसमें से पश्चिमी रेलवे का डिवीजन कौन सा है? तो राजकोट, राजकोट डिवीजन में, ठीक है। नेक्स्ट है, चेक गणराज्य में तीरंदाजी चैंपियनशिप के लिए विश्व रैंकिंग में किस देश की पुरुष टीम ने स्वर्ण पदक जीता है? तो किसने जीता है? भारत, भारत देश की टीम ने स्वर्ण पदक जीता है। फिर बस लास्ट ही चल रहे हैं, लास्ट तक जरूर देखें आप। हाल ही में जुलाई 2018 में आयोजित ई कॉमर्स पर टास्क फोर्स की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की? रीता टियोटिया, रीता टियोटिया ने अध्यक्षता की पहली बैठक की, ठीक है। नेक्स्ट है 91, वर्ष 2018-19 के लिए तेरह शांति कार्य संचालन के लिए संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों द्वारा कितना बजट अनुमोदित किया गया? तो कितना किया गया है? 6.69 मिलियन डॉलर, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, जुलाई 2018 में आरबीआई ने लाइसेंस जारी किया जिसके लिए चीनी बैंक भारत में संचालन शुरू करेगा। तो आरबीआई ने लाइसेंस जारी किया है किसका? Bank of China, bank of China चीनी बैंक है जो कि अब भारत में संचालन शुरू करेगा जुलाई 2018 में, ठीक है। नेक्स्ट है 93, रीता भादुड़ी, रीता भादुड़ी का हाल ही में मुंबई में निधन हो गया। वह किस क्षेत्र से जुड़ी थी? तो वह अभिनय के क्षेत्र से जुड़ी थी। नेक्स्ट है, एथलेटिक्स विश्व कप के उद्घाटन संस्करण में कौन सा देश जीता? तो संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका एथलेटिक्स विश्व कप के उद्घाटन संस्करण में जीता है, ठीक है। नेक्स्ट है, किसने एनसीसी और एनएसएस को समेकित करने के लिए गठन की स्थापना की है? अनिल स्वरूप, अनिल स्वरूप ने गठन की स्थापना की है एनसीसी और एनएसएस को समेकित करने के लिए।
96 है, फीफा वर्ल्ड कप 2018 में किसे गोल्डन बॉल का अवार्ड मिला है? तो लूका मॉड्रिक, लूका मॉड्रिक को मिला है गोल्डन बॉल का अवार्ड। फिर नेक्स्ट है, फीफा वर्ल्ड कप 2018 में किसे गोल्डन ग्लव्स का अवार्ड मिला है? ठीक है, अभी हमने क्या देखा, golden ball Luka Modric, golden gloves किसे मिला है? थिवाट कोर्टुइस, ठीक है, थिवाट कोर्टुइस को मिला है गोल्डन ग्लव्स। फिर नेक्स्ट है, अमेरिकी दबाव के बाद कौन सा देश एशियाई देशों को ज़्यादा तेल की पेशकश कर रहा है? सऊदी अरब कर रहा है, पहले मैंने आपको बता दिया, रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है, बैडमिंटन एशिया जूनियर चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक हासिल हासिल करने वाला कौन तीसरा भारतीय खिलाड़ी बना है? तो लक्ष्य सेन, लक्ष्य सेन बना है badminton Asia junior junior championship में स्वर्ण पदक हासिल करने वाला तीसरा भारतीय खिलाड़ी, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत के सुप्रीम कोर्ट ने नशीली दवाओं के खतरे से निपटने के लिए राष्ट्रीय कार्य योजना तैयार करने के लिए किस संस्थान को कहा है? तो अखिल भारतीय आयुर्वेद आयुर्विज्ञान संस्थान को, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, इंद्र साहनी, इंद्र साहनी बनाम भारत सरकार प्रकरण संबंधी सर्वोच्च न्यायालय का फैसला किससे संबंधित है? अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए पदोन्नति में आरक्षण से संबंधित है, ठीक है। फिर अगला है, कौन सा देश नई दिल्ली में आयोजित जूनियर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2018 में शीर्ष पर है? तो ईरान, ईरान वह देश है जो कि शीर्ष पर है जूनियर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2018 में। फिर अगला है, नाइजीरिया में लागोस इंटरनेशनल बैडमिंटन टूर्नामेंट 2018 में किसने पुरुष युगल खिताब जीता है? तो किसने जीता? मनु अत्री और सुमित रेड्डी ने जीता, ठीक है। नेक्स्ट है, किसने सबसे अधिक कमाई करने वाले 100 कलाकारों की सूची जारी की है? तो फोर्ब्स, फोर्ब्स के द्वारा जारी की गई है 100 कलाकारों की सूची सबसे अधिक कमाई करने वाले। नेक्स्ट है, फीफा वर्ल्ड कप 2018 में किसने गोल्डन ग्लव्स का अवार्ड जीता? तो पहले मैंने आपको बता दिया है, पर कोई बात नहीं, फिर से बता दे रहा हूँ, थिवाट कोर्टुइस, ठीक है। इसी के साथ आज का क्लास हम एंड करते हैं, ठीक है। अब मैं आपको क्या बताने वाला हूँ लास्ट में, सबसे पहले तो मैं आपको याद दिला दूँ कि जो मैंने क्वेश्चन किया है कमेंट में बताने को, आप, आप अगर उसे देखते हैं वीडियो को तो कमेंट में ज़रूर करें, बताएँ ज़रूर कि क्या होगा उसका आंसर, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है कि Gautam online study YouTube channel को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, ठीक है। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें सब्सक्राइब करने के बाद, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे जब वीडियो अपलोड हो, जब लाइव क्लास हो, ठीक है। तो इतना आप ज़रूर करें और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ठीक है, और शेयर करें अपने सभी दोस्तों को। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you.